यवतमाल जिले के दिग्रस शहर की नगर पालिका फिलहाल बेछुट, बेलगाम और अनियंत्रित प्रशासन की भेंट चढ़ चुकी है। यहाँ के अस्थायी प्रशासक और भ्रष्ट कार्य प्रणाली सहित विभिन्न विभागों में जारी मनमानी पर आधारित यह खबर लिखी है हमारे दिग्रस संवाददाता जुबेर खान ने। आइए देखते हैं।
बगैर कप्तान का जहाज दिशाहीन कटी पतंग की मानिंद होता है, जिसे रास्ते में आकर या तो समंदरी लुटेरे लूट लेते हैं या फिर उस जहाज का डूबना उसका मुकद्दर साबित होता है। ठीक यही हालत इन दिनों दिग्रस नगर पालिका की हो चुकी है। यहाँ के लगभग हर विभाग में अफरा तफरी, लूट खसोट का मंजर बना हुआ है, जिस वजह से शहर के आम नागरिक न सिर्फ त्रस्त है बल्कि पालिका के भीतर सर्वसामान्य कर्मचारियों की भी दिक्कतें थमने का नाम नहीं ले रही, क्योंकि यहाँ हर विभाग बेलगाम हो चुका है, किसी का किसी पर कोई नियंत्रण नजर नहीं आ रहा। ऐसा लगता है जैसे नगर पालिका नगर पालिका नहीं कोई मुसाफिर खाना बन गया है, जहां प्रशासकों का आना जाना लगा हुआ है, जिस वजह से यहां फिलहाल कुछ भी स्थायी नहीं है। इसी स्थिति का भरपूर फायदा यहां के विभिन्न विभागों के कई कर्मचारी उठा रहे हैं, जिस वजह से भ्रष्टाचार की गंगा खूब बह रही है। सूत्रों की माने तो लाइटिंग विभाग, लेखा विभाग, निर्माण कार्य विभाग, बाजार विभाग में धुआंधार धांधली मची हुई है, जहां वसूली विभाग में निचले श्रेणी के कर्मचारी बाबूगिरी का काम संभालकर फेरफार सहित आदि कामों से जनता से अत्यधिक पैसे ऐंठ रहे हैं। वहीं लाइटिंग विभाग में भी भारी घोटाले के संकेत मिल रहे हैं। एक तरह से फर्जी तरीके से नए बल्ब और विद्युत उपकरणों का बिल रिकॉर्ड में जोड़ा तो जा रहा है, पर कोई काम पूर्ण रूप से होता नजर नहीं आ रहा। मालूम हो कि बीते दशहरे के समय रेस्ट हाउस के सामने स्थित पानी की टंकी के पास पाइपलाइन में लीकेज की समस्या उपजी थी, जिसकी कथित रूप से मरम्मत कर संबंधित ठेकेदार ने चालीस से पचास हजार रुपए का बिल निकाला था, लेकिन अब उसी पाइपलाइन में फिर से बिगाड़ उत्पन्न हुआ है, जिसको ठीक कर दोबारा बिल निकालने की जुगत शुरू होने में है। कुल मिलाकर देखा जाए तो नगर पालिका पर निर्भर शहर की आम जनता बड़ी दुर्भाग्यशाली है, क्योंकि जब कार्यकाल खत्म होने से पहले जब यहाँ नगराध्यक्ष और नगर सेवकों का बोलबाला था, तब भी अधिकतर नगर सेवक नगर सेवक कम ठेकेदार की भूमिका में ज्यादा नजर आते थे। कुछ एक घटनाओं में तो कमीशन के लिए जनप्रतिनिधियों और कर्मचारियों में हाथापाई की घटना और ठेकेदारों और नगर सेवकों में कमीशन खोरी को लेकर हुआ विवाद भी किसी न किसी कारण से सामने आया था। बहरहाल फिलहाल जिलाधिकारी कार्यालय खुद हस्तक्षेप कर पालिका प्रशासन की बिगड़ी कार्य प्रणाली को तत्काल प्रभाव से दुरुस्त करे, क्योंकि फिलहाल प्रभारी मुख्याधिकारी और प्रशासक प्रभाग संरचना के काम में व्यस्त है, ऐसे संकेत मिल रहे हैं। और यही वजह है कि पालिका के विभिन्न विभागों में जारी मनमानियों पर नकेल कसना जरूरी हो गया है। ऐसे में जनता मांग कर रही है कि नगर पालिका में जारी मनमानी को रोकने के लिए संबंधित सभी कर्मचारियों को उनके मूल पदों पर वापस भेजा जाए, वरना जिस घर का कोई एक रखवाला नहीं होता उस घर को खंडर बनने में देर नहीं लगती। B C N news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।
Studio.